Jyotish aur Jeevan में आपका स्वागत है। श्री गुरु चरणों में नमन कर श्री गणेश की वंदना करता हूं। वैसे हमारी सनातन संस्कृति में साधना के कई मार्ग, कई संप्रदाय, उनमें भी प्रधान रूप से जिससे किसी न किसी रूप से प्रत्येक जन जुड़ा हुआ है, प्रत्येक सनातनी हिंदू जुड़ा हुआ है, वो है शक्ति उपासना, शाक्त उपासना। दुर्गा की उपासना हर कोई करता है। भगवती दुर्गा हैं क्या? वो महाकाली, महालक्ष्मी और महासरस्वती का सम्मिलित स्वरूप है। लेकिन जब विशिष्ट साधना की बात आती है तो फिर दश महाविद्याओं की साधना की जाती है। और दश महाविद्याओं में जो प्रथम महाविद्या है वो है भगवती काली। मैं किसी भी बारे में, किसी भी साधना के बारे में बोलने से पहले थोड़ा सी उसकी विस्तार से जानकारी संक्षिप्त में, विस्तार से नहीं संक्षिप्त में देने का प्रयास करता हूं, ताकि वो उसका सार बेस भी समझ में आए। तो कई व्यक्ति कह देते हैं कि आप बेकारी व्यर्थ में आप वीडियो को लंबा करते हो। मेरा निवेदन है कि मैं एक शब्द भी मेरी तरफ से व्यर्थ नहीं बोलता, मैं एक एक शब्द का मोल समझता हूँ। तो थोड़ा सा समझते हैं, हम काली के बारे में जानकारी लेते हैं। भगवती काली है क्या, मंत्र के बारे में वो तो समझेंगे ही, लेकिन पहले काली के स्वरूप के बारे में तो कुछ जानें। सृष्टि के प्रारंभ में जब कुछ कहीं कुछ नहीं था, चारों तरफ जो व्याप्त था वो था तम, अंधकार। वह जो अंधकार व्याप्त था वही महाकाल है, और उसी महाकाल की शक्ति है भगवती काली। यह प्रारंभ की बात है, सृष्टि के प्रारंभ की, जब कुछ था ही नहीं, आदिकाल की। इसीलिए भगवती का एक नाम आद्या भी है। प्रथम प्रारंभ ही इनसे हुआ, इसलिए इनको प्रथमा भी कहा जाता है। महाकाल संहिता के अनुसार प्रधान रूप से भगवती काली के नौ स्वरूप हैं। वो हैं दक्षिणा काली, भद्रकाली, शमशान काली, गुह्य काली, काल काली, कामकला काली, धन काली, सिद्धि काली और चंड काली।
ये नौ स्वरूप। वैसे तो हमारे मनीषियों ने रात्रि के चौरासी विभाग किए हैं और उन चौरासी विभागों के अनुसार ही भगवती काली के चौरासी स्वरूपों में उपासना होती है, लेकिन वो एक बहुत विस्तारित विषय है, उसकी चर्चा अभी नहीं। अभी हम केवल करते हैं भगवती दक्षिणी काली की उपासना के सब, दक्षिणा काली की स्वरूप, उनकी कृपा कैसे प्राप्त हो सकती इस संदर्भ में। भगवती काली की उपासना से पूर्व जैसा सामान्य सा किसी भी शक्ति उपासना के साथ जो बात लागू होती वही यहाँ पर भी लागू होती, वही हमें यहाँ भी करना होगा। उनके जो पति हैं, पति स्वरूप जो भैरव हैं, वो हम पहले उनको स्मरण करेंगे और ओंग महाकालेश्वराय नमः, इसको चाहे एक बार बोल करके हम भगवान महाकाल शिव को नमन करें, या यदि हमारे पास समय हो तो हम एक माला कर लें। उज्जैन में जो विराजते हैं महाकाल, भगवान शिव का जो स्वरूप उज्जैन में महाकाल विराजते, वही भगवती दक्षिणा काली के पति स्वरूप हैं। हम उनको नमन करें और नमन करने के बाद फिर विनियोग करें। विनियोग अस्य मंत्रस्य भैरव ऋषि उष्णिक छंदः दक्षिण कालिका देवता ह्रीं बीजम, उष्णिक छंदः दक्षिण कालिका देवता ह्रीं बीजम होंग शक्ति क्रीं कीलकम दक्षिण कालिका देवता प्रीत्यर्थे जपे विनियोग, यह कह करके हम जल छोड़ दें। इसके बाद इसके बाद जो एक कंठ हमारा ये जो स्थान है, यहाँ पर ध्यान करें और मन में अर्थात मानसिक उच्चारण नहीं होगा और बारह बार क्रीं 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 मूल जो मंत्र है क्रीं का बारह बार जप करेंगे। क्रीं क्रीम नहीं, क्रीं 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 क्रीं, इस बीज का बारह बार यहाँ ध्यान करके जप करेंगे। उसके बाद फिर भगवती का ध्यान करेंगे और वो है शवारुढ़ां महाभीमां घोर दंष्ट्रां वर प्रदाम हास्य युक्तां त्रिनेत्रां च कपाल कर्तृ करां मुक्त केशीं लोल जिह्वां पिबंती रुधिरं मुहुः चतुर्बाहुयुतां देवीं वराभय कराम स्मरेत। इस तरह से फिर ध्यान करके भगवती काली को, दक्षिणा काली को नमन करेंगे। अब बात आती जप की। प्रधानमंत्री इनके बाईस अक्षर का है, लेकिन सीधा ऐसा मेरा मानना, गुरुदेव का ऐसा मुझे आदेश कि सीधे उस मंत्र पर नहीं जाना चाहिए।
यदि प्रारंभ से करते आ रहे हैं, किसी एक सिद्ध गुरु ने दे दिया, विधान बता दिया और प्रारंभ से शक्ति उपासना से जुड़े हुए हैं, वो कर सकते हैं। लेकिन जो प्रारंभ कर रहे हैं उन्हें सीधे उस 22 अक्षर के मंत्र को सीधे करने से बचना चाहिए और कम से कम 21 दिन तक एक एकाक्षर जो मंत्र है, जो मूल बीज मंत्र है भगवती काली का क्रीं, इसकी 11 माला प्रतिदिन जप करना चाहिए। क्रीं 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 रुद्राक्ष की माला और उस पर 11 माला प्रतिदिन जप इस एक बीजाक्षर मंत्र का करना चाहिए 21 दिन तक। 21 दिन के बाद फिर अगले 21 दिन तक तीन बीज त्रिअक्षर मंत्र, वो है क्रीं क्रीं क्रीं, ये एक बार हुआ। शुरू के 21 दिन तक केवल एक बीज बीजाक्षर क्रीं का जप करेंगे 11 माला, और उसके बाद फिर 21 दिन तक क्रीं क्रीं क्रीं, यह एक हुआ। इसका मंत्र का जप करेंगे हम। हमारे समय की यदि हमारे पास उपलब्धता है तो 11 माला, नहीं तो कम से कम 5 माला प्रतिदिन तो इसका भी करना ही है। उसके बाद फिर मूल मंत्र भगवती दक्षिणा काली का, उसका जप करेंगे हम, और वो है क्रीं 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 हूं हूं ह्रीं ह्रीं दक्षिण काली के क्रीं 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 हूं हूं ह्रीं ह्रीं स्वाहा। क्रीं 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 हूं हूं ह्रीं ह्रीं दक्षिण काली के क्रीं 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 हूं हूं ह्रीं ह्रीं स्वाहा। इसका प्रतिदिन शुरू में प्रारंभ में 41 दिन तक जितना कर सकते हैं हम, कम तक न्यूनतम कम से कम 3 माला से लेकर के 3 माला, 5 माला, 7 माला, 9 माला, 11 माला जितना कर सकते हैं। अधिकतम जो नियम हम ले लें प्रथम दिन वही 41 दिन तक रहना चाहिए। और इस मंत्र जप करने के बाद फिर अंत में अष्ट भैरव स्तुति करना चाहिए। आद्यो भैरव भीषणो निगतत श्री काल राजा क्रमात् श्री संहारक भैरवो अप्यत रूरोश्चोन्मत्त को भैरव क्रोधचंड कपाल भैरव वर श्री भूतनाथ स्ततो यष्टो भैरव मूर्ति दद्यु प्रतिदिन सदा मंगलम। ये अष्ट भैरव स्तुति प्रतिदिन करेंगे भगवती काली का जप करने के बाद।
ये सब करने के बाद फिर उनको हमने पहले जिस तरह संकल्प किया था, बाद में फिर हम समर्पण कर देंगे उन्हीं की कृपा प्राप्ति के लिए। तो शुरू के 21 दिन करेंगे एक बीज का जप, फिर उसके बाद करेंगे 21 दिन तक तीन बीजों बीजाक्षर का जप, और उसके बाद फिर 41 दिन तक भगवती के इस 22 अक्षर मंत्र का जप करेंगे। 41 दिन करने के बाद जो कुछ हमसे बन सकता हो किसी भी तरह से कन्या भोजन, और यदि हम कर सकते हैं स्वयं तो ठीक, नहीं तो किसी आचार्य जी को बुला करके दशांश हवन कर लेना चाहिए इस 22 अक्षर मंत्र का, और फिर कन्या भोजन आदि करा करके भगवती से उनकी कृपा की प्रार्थना करके फिर नियमित उपासना में हम एक माला तीन माला जो भी करें, नियमित उपासना करते रहें। भगवती काली जो सर्वत्र व्याप्त है, ज्ञान की अधिष्ठात्री देवी है। और एक बात और जो विशिष्ट है, और वो ये कि यदि आप चाहते हैं कि आपको मार्गदर्शन मिले, मन में ये शंका उत्पन्न होती, प्रायः कहा जाता है कि दश महाविद्याओं की उपासना तो बिना गुरु दीक्षा के नहीं मिलती, और कोई ऐसे गुरु मिलते नहीं जिनसे दीक्षा प्राप्त हो सके, फिर क्या करें? एक सहज सरल सा और कई व्यक्तियों का अनुभूत प्रयोग जो काम करता है भगवती काली की उपासना में, कोई भी यदि आप चाहते हैं उसका तो आप भी सहायता ले सकते हैं। और वो ये, एक युवक नरेंद्र, उस नरेंद्र युवक को स्वामी विवेकानंद बनाने वाले वो थे स्वामी रामकृष्ण परमहंस। निकट समय में भगवती काली के ऐसे उपासक रामकृष्ण परमहंस जैसा कोई उपासक नहीं हुआ। काली के भगवत भगवती काली का साक्षात्कार था उनको, स्वामी रामकृष्ण परमहंस को। उन्होंने ही नरेंद्र को स्वामी विवेकानंद बना दिया। यदि आप चाहते हैं कि आपको उचित मार्गदर्शन मिले तो स्वामी रामकृष्ण परमहंस वो किसी भी माध्यम से करें, ये उनका उत्तरदायित्व हो जाएगा। आपको तो केवल एक काम करना है, और वो ये कि गुरु पूर्णिमा पर या जब प्रारंभ करें आप, कोई ज़रूरी नहीं, लेकिन गुरु पूर्णिमा पर अवश्य उनका गुरु रूप में उनका पूजन करना है, उनका चित्र का आपको करना चाहिए। लेकिन आप जब भी प्रारंभ करें, भगवान रामकृष्ण, स्वामी रामकृष्ण परमहंस का चित्र लेकर के उनका पूजन आदि करके उनसे निवेदन करें कि मैं भगवती काली की उपासना करना चाहता हूँ, आप मेरा मार्गदर्शन करें, मुझ पर कृपा करें और मुझे मार्गदर्शन करें। आप ये उनसे निवेदन करें और फिर भगवती काली की उपासना करें। किसी न किसी माध्यम से आपको भगवती काली की उपासना में मार्गदर्शन प्राप्त होगा ही होगा। अब ये बात इस पर निर्भर करती है कि आपकी आस्था कितनी है। हमारे यहाँ तो महाभारत काल की घटना है एक बहुत दूर, द्रोणाचार्य की प्रतिमा बना करके और एकलव्य ने अर्जुन से अधिक पारंगतता प्राप्त कर ली थी, दक्षता प्राप्त कर ली थी धनुर्विद्या में। वो एकलव्य का उनका गुरु द्रोणाचार्य के प्रति समर्पण भाव था, श्रद्धा भाव था। यदि आप श्रद्धा भाव रखते हैं रामकृष्ण परमहंस के प्रति, उनको उस स्वरूप में, गुरु स्वरूप में मान करके भगवती काली की उपासना करते हैं, वो आपका निश्चित मार्गदर्शन करेंगे। तो भगवान श्री महाकाल और भगवती महाकाली आप सब पर कृपा करें। इसी प्रार्थना के साथ मैं आप सबको नमन करता हूँ। नमस्कार।